क्या आप जानते हैं Diwali मनाने के पीछे का कारण? Diwali रोशनी का त्योहार, मुख्य रूप से चौदह साल तक वनवास में रहने के बाद भगवान राम के अयोध्या में अपने राज्य लौटने के सम्मान में मनाया जाता है। उन्हें भगवान विष्णु का अवतार भी माना जाता है, जिनका जन्म बढ़ते अत्याचारों को खत्म करने के लिए हुआ था। वह राजा दशरथ के सबसे बड़े पुत्र थे और उनके पसंदीदा भी थे। रामायण भगवान राम के जीवन इतिहास पर एक पुस्तक राम के जीवन की निम्नलिखित घटनाओं को सूचीबद्ध करती है। उन्हें इस तरह से आकार दिया गया है कि वे हमें एक महत्वपूर्ण संदेश देते हैं। ये घटनाएं अंततः खुशी के त्योहार Diwali के उत्सव की शुरुआत की ओर ले जाती हैं। कैकेयी, जो राजा दशरथ की दूसरी पत्नी थीं, ने एक बार राजा के सारथी के रूप में सेवा करते हुए युद्ध में उनकी जान बचाई थी और उन्हें वापस जीवन में पाला था। उसकी सेवाओं से प्रभावित और प्रभावित होकर राजा ने उसे दो वरदान दिए, जिन्हें उसने बाद में उपयोग करने के लिए चुना। जब राम, जो कौशल्या, दशरथ की पहली पत्नी के पुत्र थे, को दशरथ के सिंहासन पर बैठने के लिए चुना गया, तो कैकेयी को उसके माता-पिता के घर से आने वाली नौकरानी मंथरा ने उकसाया और उसके वरदानों का लाभ उठाने का फैसला किया। एक में उन्होंने अपने बेटे भरत के लिए अयोध्या की राजगद्दी मांगी और दूसरे में उन्होंने राम को चौदह साल के लिए निर्वासित करने की मांग की, ताकि वह उनके बेटे के लिए कोई खतरा न बन सके। दशरथ को आश्चर्य हुआ, लेकिन उन्हें अपना वादा पूरा करना पड़ा। राम ने अपने माता-पिता के हित के लिए वनवास सहर्ष स्वीकार कर लिया। उनके भाई लक्ष्मण और पत्नी सीता राम के साथ वन में रहने के लिए चले गए। राम, सीता और लक्ष्मण चित्रकूट में मंदाकिनी नदी के किनारे दंडक वन में शांति और पूर्ण सद्भाव से रहते थे। वे कई महान संतों से मिले और अपने कई अनुयायियों को कष्टों और कठिनाइयों से राहत दिलाई, जब तक कि रावण ने एक चालाक चाल के माध्यम से सीता का अपहरण नहीं किया और उन्हें लंका ले गया। यही वह घटना थी जो रावण के वध के साथ पृथ्वी पर राक्षस शासन को समाप्त करने में सहायक साबित हुई। राम, जो आज भी अपने धैर्य के लिए जाने जाते हैं, सीता के अपहरण से टूट गए और क्रोधित हो गए। उन्होंने रावण को उसके कुकर्म के लिए दंडित करने और सीता को जल्द से जल्द छुड़ाने का फैसला किया। हालांकि उन्हें इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि रावण सीता को कहां ले गया है। राम सीता का पता लगाने के लिए नीलगिरी पर्वत पर घूमते हैं। आखिरकार उसकी मुलाकात सुग्रीव और हनुमान से हुई और उनकी मदद से वह आखिरकार रावण की लंका तक पहुंच सका। राम ने रावण को पश्चाताप करने का अंतिम अवसर दिया, लेकिन उसने अपने अहंकार के कारण इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। परिणाम स्वरूप राम और रावण के बीच इतिहास में एक अभूतपूर्व युद्ध लड़ा गया, जिसके अंत में राम ने रावण को हराया और मार डाला।
वह दिन जिसे हम दशहरा के रूप में मनाते हैं। इसके बाद सीता को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी। अग्नि परीक्षा वह अग्नि से गुजरी और सुरक्षित रहीं, जिससे उनकी पवित्रता स्थापित हुई, क्योंकि वह एक वर्ष से अधिक समय तक रावण की हिरासत में रहीं। संतुष्ट होकर राम और सीता लक्ष्मण सहित पुष्पक विमान से अयोध्या लौट आए। अयोध्या के लोगों ने अपने प्रिय राजा और रानी राम और सीता का खुले दिल से स्वागत किया। राम को उनकी प्रजा सदैव अयोध्या के सिंहासन का असली हकदार मानती थी। भरत, जिन्होंने राम के अनुरोध पर चौदह वर्षों तक राज्य पर शासन किया और उनकी वापसी की प्रतीक्षा की, बहुत खुश थे। इस अवसर को चिह्नित करने के लिए लोगों ने अमावस्या की अंधेरी रात में दीपक जलाए और पूरे अयोध्या को दियों, मिट्टी के बर्तन की पंक्तियों से सजाया। हर घर में मिठाइयां बांटी गईं और राम के सम्मान में एक भव्य भोज का आयोजन किया गया। यह वह दिन है जिसे हम आज भी Diwali के रूप में मनाते हैं। ये दिन बुराई पर अच्छाई और अंधकार पर प्रकाश की अंतिम जीत का संदेश फैलाने के लिए मनाया जाता है। Diwali के दिन मोमबत्तियां जलाने और आतिशबाजी के पीछे का विचार दुनिया में नकारात्मकता के अंधेरे के बावजूद सकारात्मकता की रोशनी फैलाना है। Diwali के त्योहार को उसके वास्तविक स्वरूप में मनाएं, पटाखे जलाएं और मोमबत्तियां जलाएं, न केवल आनंद लेने के लिए बल्कि अपने भीतर का आत्मनिरीक्षण करने के लिए भी। आतिशबाजी के धुएं के साथ साथ सभी नकारात्मक विचारों को भी त्याग दें।